अब जो आपके पास एक्स माइनस वन और एक्स माइनस फाइव फैक्टर्स आए थे, उनमें से आपने एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है by zero factor property. Either or करेंगे, एक्स की वैल्यू वन आ गई और फाइव आ गया। लेकिन जो आपका क्वेश्चन था उसमें जो आपका रेडिकेंड है, ठीक है, यानी एक्स जो है उसकी पावर वन है, ठीक है, एक्स की पावर वन है, तो आपको यहाँ से सोल्यूशन वन चाहिए, जबकि रूट्स दो आ गए हैं। तो वेरिफिकेशन इसकी मास्टर चेक करेंगे कि कौन सा हमारा सोल्यूशन सेट है और कौन सा हमारा एक्सट्रेनियस रूट है, ठीक है। तो पहले हमने वन पुट किया, four one ज़ार four plus five is equal to two one ज़ार two minus five, square root of nine आ जाएगा क्योंकि four plus five equals to nine, और यहाँ पे अपोजिट साइन है, फाइव में से टू को माइनस करेंगे थ्री आ जाएगा, साइन बड़ी वैल्यू का। Nine is the perfect square of three, ठीक है जी, is equals to minus three, not possible क्योंकि एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। दूसरी वैल्यू आपने इसको दी five, four five ज़ार twenty plus five, two five ज़ार टेन माइनस फाइव, और square root of twenty five equals to five, square root of twenty five is the perfect square of five, five equals to five, ये ट्रू है। अब जो एक्स की वैल्यू पुट करने से आपका जो क्वेश्चन है, ठीक है, वो सेटिस्फाई हो जाए, आपकी इक्वेशन सेटिस्फाई हो गई है, तो एक्स की वो वाली वैल्यू आपका सोल्यूशन सेट होता है। तो यहाँ पे सोल्यूशन सेट क्या आ गया है, फाइव, ठीक है। अब इसी टाइप का नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखें जी, बिल्कुल वैसे ही सिर्फ वैल्यूज़ चेंज हुई हैं, ठीक है। फर्स्ट टाइप हमारी कंटिन्यू है अभी तक। तो ये square root of twenty nine minus four x equals to two x plus three है। यहाँ से अब आपने क्योंकि ये स्क्वायर रूट है, स्क्वायर लेंगे, यहाँ पे square plus two a b plus b square बन जाएगा। सारी वैल्यूज़ को आपने एक साइड पे शिफ्ट कर देना है, ठीक है। और क्योंकि साइन भी चेंज होगी, साइड चेंज होगी, तो ये आ जाएगा four x square plus sixteen x minus twenty. Zero अगर इसके इक्वल है तो ये भी ज़ीरो के इक्वल है, ठीक है। यहाँ से फोर कॉमन ले लें क्योंकि फोर कॉमन आ रहा था, उसको दोनों तरफ डिवाइड करके कैंसिल कर दें। अब ये आपकी स्टैंडर्ड फॉर्म बन गई है, x square plus four x minus five equals to zero. Multiply करें तो फाइव आई और माइनस करें तो फोर आई, फाइव वन ज़ार फाइव भी होता है, माइनस करने से फोर भी आता है। यहाँ पे देखें कांस्टेंट के साथ अगर माइनस हो तो साइन आपके फैक्टर्स के अपोजिट लगते हैं, मिड टर्म का साइन बड़े नंबर के साथ। तो यहाँ से अब आपकी फोर टर्म्स हैं, पेयर वाइज कॉमन ले लें तो ये आ जाएगा x minus one into x plus five equals to zero, क्योंकि दो फैक्टर्स की प्रोडक्ट अगर ज़ीरो है, ठीक है, तो आपने ज़ीरो फैक्टर प्रॉपर्टी अप्लाई करनी है कि या तो पहला फैक्टर ज़ीरो होगा या दूसरा।